bollywood इंडस्ट्री काफ़ी पुरानी हो गई है और हर साल तमाम फिल्में रिलीज़ होती हैं। bollywood फिल्मों को ना सिर्फ इंडिया में बल्कि दुनिया भर में पसंद किया जाता है। जैसे जैसे समय बदलता, bollywood की फिल्मों को बनाने का तरीका भी बदलता चल गया। जहां पहले सिर्फ भारत में फिल्में शूट की जाती थी और आज के समय में फिल्मों को विदेश में भी शूट किया जाना काफ़ी आम बात है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि विदेश में शूट होने वाली पहली bollywood फिल्म कौन सी थी? तो आइए हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं कि bollywood की किस फिल्म को पहली बार विदेश में शूट किया गया था। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अनुष्का और आज के इस वीडियो में आपके साथ bollywood से जुड़ी हुई अपडेट साझा करने वाली हूं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। तो दोस्तों, मीडिया रिपोर्ट्स ने बताया जाता है कि साल 1964 में आई rajkapoor की फिल्म sangam विदेश में शूट की गई थी। ये bollywood की पहली फिल्म थी जिसे विदेश में शूट किया गया था। फिल्म sangam में rajkapoor के साथ vyajantimala और राजेंद्र कपूर भी नजर आए थे। इस फिल्म में तीनों के बीच लव ट्रायंगल पर दिखाया गया था। फिल्म sangam के रोमांटिक सीन को वेनिस, पेरिस और स्विट्जरलैंड में फिल्माए गए थे। इसके साथ ही rajkapoor, vyajantimala और राजेंद्र कुमार की फिल्म संगल sangam bollywood की लंबी फिल्मों में से एक थी। इस फिल्म को 238 मिनट तक बनाया गया था। इस फिल्म में दो इंटरवल बनाए गए थे। rajkapoor, vyajantimala और राजेंद्र कुमार की फिल्म sangam rajkapoor प्रोडक्शन की पहली रंगीन फिल्म थी। इस फिल्म को विदेश में शूट करने के लिए rajkapoor ने काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्च किए थे। हालांकि फिल्म sangam ने बॉक्स ऑफिस पर जमकम कमा जमकर कमाई भी की थी, जिसके चलते rajkapoor को कोई भी नुकसान उठाना नहीं पड़ा। फिल्म sangam में विदेश लोकेशन के पर शूट होने के बाद तमाम फिल्में की शूटिंग होने लगी। ये सिलसिला चल पड़ा। आपको मैं बता दूं कि फिल्म ने अपने बजट से चार गुना कमाई की थी। वहीं कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में ऐसा दावा किया जाता है कि विदेशी लोकेशन पर शूट होने वाली भारतीय फिल्म अफ्रीका में हिंद थी। ये फिल्म साल 1940 में हीरेंद्र बसु का डायरेक्शन में बनी थी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।